Nta Ugc Net यानी Nimi G Net app, complete study notes, live mock test for paper first and second, old year question paper 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक for paper first and second. Download it on Google Play Store, link given in video description box.
Subscribe कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर। दोस्तों आज हम मैथमेटिकल रीजनिंग में औसत यानी कि एवरेज वाले क्वेश्चन करने वाले हैं। आपने इस तरह के क्वेश्चन देखे हुए होंगे क्वेश्चन पेपर में और इस तरह के काफ़ी क्वेश्चन आज तक आए हैं। दोस्तों ये क्वेश्चन करना हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी है और ये क्वेश्चन बिल्कुल आसान है, बस थोड़ा सा हमें इनको समझने की ज़रूरत है। आप बिल्कुल आसानी से इन क्वेश्चन को कर सकते हैं दस सेकंड के अंदर। तो इस वीडियो में हम आपको बिल्कुल आसानी से बताएंगे कि आप किस तरह से ये क्वेश्चन कर सकते हैं। तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी टेन यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी टेन यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी टेन यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।
ये देखिए दोस्तों, ये हमारा दिसंबर 2012 के अंदर क्वेश्चन आया था। इसके अंदर इन्होंने कहा है कि एक ग्रुप में प्रेक्षणों की संख्या 40 है, यानी कि यहाँ पे हम मान लेते हैं कि एक ग्रुप में मेंबर है 40 है, 40 मेंबर दिए हुए हैं, ये यहाँ पे हम लिख लेते हैं टोटल है 40। अब इसमें पहले 10 सदस्यों का औसत कितना दिया हुआ है, 4.5 दिया हुआ है, ये भी हम यहाँ पे लिख लेते हैं। पहले 10 का जो औसत है 4.5 यहाँ पे है और फिर शेष 30 सदस्यों का औसत इन्होंने 35 दिया हुआ है। दोस्तों यहाँ पे मिस्टेक हो गए, 35 नहीं है, ये 3.5 है यहाँ पे, ये देख सकते हैं आप, ठीक है। तो 30 का जो औसत है वो भी हम यहाँ पे लिख लेते हैं, इक्वल टू 3.5 है। अब देखिए, अब इसने कहा कि पूरे ग्रुप का औसत क्या है, और पूरे ग्रुप का औसत निकालना बिल्कुल आसान है दोस्तों। सबसे पहले टेन दस को 4.5 से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा 45 आ जाएगा, और उसके बाद में 30 को जब हम 3.5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा दोस्तों हमारे पास 105 हमारे पास आ जाएगा। अब इन दोनों को हम ऐड करेंगे, ये देखिए ऐड करेंगे, ये आ जाएगा 0, पाँच और पाँच दस की 0 हासिल एक, और ये आ जाएगा 5 और ये आ जाएगा 1, यानी कि 150 हमारे पास आ गया। और ये देखिए यहाँ पे हमारे पास कितना था, टोटल कितना था, चालीस लोग थे। तो इसका औसत क्या होगा दोस्तों, औसत के लिए हम टोटल यानी कि जो हमारा यह है बटे में जो जितने भी सदस्य हैं बटे में चालीस, एक सौ पचास बटे में चालीस, जीरो से जीरो कट गई, पंद्रह बटे चार, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से बिल्कुल आसानी से आप कर सकते हैं। और आगे देखना दोस्तों, यूजीसी ऐसे ही आसान आसान क्वेश्चन देता है, हमेशा एवरेज जो है ना, एवरेज क्वेश्चन देता है यूजीसी, ऐसे नहीं है कि बहुत मुश्किल कभी नहीं देता, बस थोड़ा सा हमें ध्यान देने की ज़रूरत होती है। चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। ये देखिए, ये हमारा जून 2013 के अंदर क्वेश्चन आया था। इसके अंदर इन्होंने कहा है कि ए बी सी डी चार संख्याओं का माध्य सौ है। चार संख्याएं दी है ए बी सी डी, इनका माध्य कितना दिया है, या माध्य मतलब मीन या एवरेज हम कह सकते हैं, वो इन्होंने दिया है सौ दिया है। यदि सी सत्तर है तो शेष संख्याओं का माध्य क्या होगा, ये हमें बताना है। अब देखिए इसके अंदर क्या है कि इन्होंने एवरेज दी है और इन्होंने ये बताया नहीं है कि ए कितना है, बी कितना है और डी कितना है। अब देखिए चार संख्याओं का माध्य कितना है दोस्तों, सौ यहाँ पे दिया है, तो टोटल कितना हो जाएगा दोस्तों। सबसे पहले हम टोटल निकालते हैं, तो टोटल के लिए क्या करेंगे, चार गुना में सौ करेंगे, कितना आ जाएगा हमारे पास, चार सौ आ जाएगा। अब देखिए, अब इसने कहा है कि यदि सी सत्तर है, सी की जो वैल्यू है वो कितनी दी हुई है दोस्तों, यहाँ पे इन्होंने सत्तर दी हुई है, तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, चार सौ में से हम सत्तर माइनस करेंगे, तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास, तीन सौ तीस हमारे पास आ जाएगा। अब इसने कहा है कि शेष संख्याओं का माध्य क्या होगा, जो लास्ट में बच गई, कितनी बच गई हमारे पास, तीन संख्याएं बच गई, उनका माध्य क्या होगा। अब देखिए तीन सौ तीस बटे में तीन करेंगे हम, ये आएगा एक सौ दस यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा, और जो एक सौ दस है वो है हमारा ऑप्शन नंबर डी। तो यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से निकाल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि कितने आसान आसान क्वेश्चन यूजीसी दे रहा है। और अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। ये हमारा दिसंबर 2013 के अंदर आया था। विद्यार्थियों की एक कक्षा के प्राप्त अंकों का माध्य 65 है, यानी कि एक क्लास है उसके अंदर जितने भी विद्यार्थी है उनके जो अंक आए हैं उनका जो एवरेज है दोस्तों वो 65 यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है। कक्षा के आधे विद्यार्थियों का प्राप्त अंक 45 है। अब देखिए जो आधे विद्यार्थी हैं उनका जो मध्यांक यानी कि एवरेज है वो कितनी है, 45 है। और सबसे पहले एक चीज़ यहाँ पे जो टोटल विद्यार्थी है वो कितने हैं दोस्तों, 40 है हमारे पास। टोटल कितने हैं, 40, और 40 के सभी के सभी का एवरेज कितना है, 65 है। अब यहाँ पे कक्षा के आधे विद्यार्थियों का माध्य 45 है। आधे का मतलब क्या है दोस्तों, 20 जो विद्यार्थी है उनका जो माध्य है 45 फाइव है। अब क्या करना है, बचे हुए विद्यार्थियों के प्राप्त अंक का माध्य क्या है वो हमें निकालना है। अब देखिए, अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले 65 को हम 40 से गुना करेंगे तो दोस्तों ये आ जाएगा हमारे पास छब्बीस सौ, टू सिक्स डबल जीरो आ जाएगा। और आगे इन्होंने कहा है कि आधे विद्यार्थियों का माध्य कितना है, 45 है। जब हम 20 को 45 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा दोस्तों हमारे पास 900। अब देखिए, अब हमारे पास कितने विद्यार्थी रह गए, 20 हमारे पास विद्यार्थी रह गए। और यहाँ पे जो अंक है वो कितने रह गए, जब 2600 में से हम 900 माइनस करेंगे तो दोस्तों ये आ जाएगा हमारे पास 1700 आ जाएगा। अब एवरेज निकालने के लिए हम क्या करेंगे, 1700 डिवाइड बाय 20 यहाँ पे कर देंगे तो 0 से 0 कट गया और दो अट्ठे सोलह, दो पंजे दस, यानी कि 85 यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा। और जो 85 है वो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे दिया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से निकाल सकते हैं। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। ये देखिए, ये क्वेश्चन भी बिल्कुल आसान है। इसके अंदर क्या कहा है, 210 छात्रों का एक समूह किसी परीक्षा में शामिल हुआ। ठीक है, 210 छात्र है टोटल, वो किसी एग्जाम के अंदर बैठे। एक बटे तीन में एक, एक तिहाई में छात्रों का माध्य 60 पाया जाता है, शेष छात्रों का माध्य 78 पाया जाता है, तब संपूर्ण समूह का माध्य क्या होगा। अब ये देखिए दोस्तों, ये बिल्कुल आसान है, मैं आपको बता देता हूँ कैसे होगा ये। <clears throat> देखिए टोटल हमारे पास कितने हैं, टोटल है हमारे पास 210 है। अब देखिए एक तिहाई छात्रों का माध्य 60 है। सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि एक तिहाई कितना होता है दस, दो सौ दस का। देखिए 210 का एक तिहाई हम निकालते हैं, 210 बटे में 3 कर लेते हैं तो ये कितना आएगा दोस्तों हमारे पास 70 यहाँ से आ जाएगा। यानी कि 70 जो स्टूडेंट है उनका एवरेज कितना है, 60 दिया है, और शेष छात्रों का 78 पाया जाता है। अब शेष छात्र कितने रहेंगे दोस्तों हमारे पास, वो रहेंगे 140 रहेंगे। ठीक है, 140 का जो माध्य है वो कितना है, 78 दिया है। अब देखिए, अब हमें टोटल का वो अब माध्य निकालना है तो 70 को 60 से गुना करेंगे, छः सत्ता बयालीस यानी कि बयालीस सौ आ जाएगा यहाँ से हमारे पास। और फिर 140 को 78 से मल्टीप्लाई करेंगे तो मैं अभी करके देख लेता हूँ वो कितना आएगा। 140 मल्टीप्लाई में 78, ये आ जाएगा 10,920 यहाँ से आ जाएगा, यानी कि 10,920 यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ।
अब देखिए दोस्तों यहाँ पे हम क्या करेंगे, इन दोनों को ऐड करेंगे, फिर हम हम जो है पूरा एवरेज निकालेंगे। अब देखिए इनको जब हम ऐड करेंगे प्लस में बयालीस सौ, ये पंद्रह हज़ार एक सौ बीस आ जाएगा, पंद्रह हज़ार एक सौ बीस यहाँ से आ गया हमारे पास। अब हमें एवरेज निकालना है टोटल का, तो पंद्रह हज़ार एक सौ बीस को हम डिवाइड किससे करेंगे, दो सौ दस से हम डिवाइड करेंगे। दो सौ दस से हम जब इनको डिवाइड करेंगे, जब हम पंद्रह हज़ार एक सौ बीस को दो सौ दस से डिवाइड करेंगे तो दोस्तों ये आ जाएगा हमारे पास सेवेंटी टू आ जाएगा, और सेवेंटी टू हमारा ऑप्शन नंबर फोर दिया हुआ है। तो दोस्तों इस तरह से बिल्कुल आसानी से आप कर सकते हैं। और एक बार फिर से मैं बता देता हूँ ये आने ये क्वेश्चन कैसे आएगा। सबसे पहले हमारे पास टोटल जो दो सौ दस दिए हुए हैं, दो सौ दस में एक तिहाई छात्रों का माध्य साठ दिया है। एक तिहाई का मतलब होता है दोस्तों सत्तर जो स्टूडेंट है उनका माध्य साठ दिया है। और फिर एक जो बच गए शेष छात्र, शेष छात्र बचे हमारे पास एक सौ चालीस, एक सौ चालीस का सेवेंटी एट दिया हुआ है इन्होंने। तो अब टोटल का हमें निकालना है। टोटल का निकालने के लिए पहले सत्तर को साठ से मल्टीप्लाई करेंगे, बयालीस सौ आ गया। फिर एक सौ चालीस को सेवेंटी एट से करेंगे तो दस हज़ार नौ सौ बीस आ जाएगा। और फिर इन दोनों को हम ऐड करेंगे, इन दोनों को ऐड करने से पंद्रह हज़ार एक सौ बीस आ गया। अब पंद्रह हज़ार एक सौ बीस को दो सौ दस से हम डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास सेवेंटी टू आ जाएगा। तो इस तरह से बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। और दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन अब की बार भी आने की संभावना है, क्यों, क्योंकि ये क्वेश्चन काफ़ी सालों से आ रहे हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए, अब ये देखिए दोस्तों, ये हमारा अगस्त दो हज़ार सोलह का क्वेश्चन पेपर है। और ये क्वेश्चन दोस्तों आप सभी को करना है, अपने हिसाब से करना, बिल्कुल आसान है दोस्तों, कोई इसमें घबराने वाली बात नहीं है। जैसे जैसे हमने पीछे के क्वेश्चन किए वैसे ये क्वेश्चन है, आप थोड़ा सा दिमाग लगाना और देखना इसका आंसर क्या आएगा। प्रैक्टिस करना ज़रूरी है दोस्तों। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है इस क्वेश्चन के अंदर, आपको समझ में नहीं आता है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, ये नंबर हमने दिया हुआ है। और इस नंबर से आप हमारा पेड ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको पेड ग्रुप ज्वाइन करना है तो आप हमें इस नंबर पे मैसेज कीजिए, हम आपको पूरी की पूरी जानकारी दे देंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी टेन यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ दो हज़ार बारह से लेकर दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी टेन यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी टेन यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सअप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।